Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 1 फरवरी 2021 और देख लेते हैं इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो आज हम Indian Express से डिस्कस करने वाले हैं। फ्रंट पेज पर हमारे लिए एक भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ काम की नहीं है, कोई भी काम की न्यूज़ नहीं है फ्रंट पेज पे। बेसिकली हम यहाँ से इस वाले सेक्शन में जिसमें opposition to press for discussion on Tuesday signal storm in parliament, कि किस तरीके से ऑपोजिशन जो है वो ऑब्जेक्ट करेगी। आज तो चलो बजट स्पीच है, तो ट्यूसडे मतलब कल किस तरीके से, तो यहाँ पर बिजनेस एडवाइजरी कमेटी का मेंशन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की मैं यहाँ पे आपको दो तीन इम्पोर्टेंट चीज़ें बताता हूँ। बिजनेस एडवाइजरी कमेटी के अलावा इसको चेयर कौन करता है अगर ये राज्यसभा में है तो? जी बिल्कुल, इसको हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट या राज्यसभा के जो चेयरमैन होते हैं वो इसको चेयर करते हैं, ये ध्यान रखने वाली बात है। राज्यसभा के चेयरमैन इसको हेड करते हैं। इसके अलावा जो चेयरमैन ऑफ राज्यसभा जो कि वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं वो और कौन-कौन सी कमेटीज़ हैं जिनको हेड करते हैं? एक तो है जनरल पर्पस कमेटी और एक है रूल्स कमेटी। ये तीन नाम आप ज़रूर याद रखना। एक तो है बिजनेस एडवाइजरी कमेटी, एक है रूल्स कमेटी और एक हो गई जनरल पर्पस कमेटी। इन तीनों को चेयर किया जाता है चेयरमैन ऑफ राज्यसभा के द्वारा, ये आप ध्यान रखना। और इसके अलावा इस पेज पर कुछ भी ऐसा काम का नहीं है जिसके, जिसे हमें डिस्कस करना चाहिए। अच्छा हाँ, एक चीज़ और इसी आर्टिकल में, अब अगर सेकंड पेज पे जाते हैं ना हम, वहाँ पर आ जाता है रूल 267, इसके बारे में भी मेंशन दिया हुआ है। तो रूल 267 एकदम सिंपल सा है, सस्पेंशन ऑफ रूल्स। मान लो कोई भी मेंबर है, ठीक है, राज्यसभा में कोई भी मेंबर है, वो ये चाहे कि जो भी रूल रेगुलेशंस फिक्स किए हुए हैं पर्टिकुलर उस हाउस की फंक्शनिंग के लिए, तो अगर कोई बिल या कोई भी मोशन अगर ऑलरेडी आ चुका है हाउस में, तो वहाँ पर राज्यसभा का मेंबर जो है वो चेयरमैन की कंसेंट लेकर के रूल 267 में रूल्स को सस्पेंड करवा सकता है कि अब यहाँ पर वो रूल अप्लाई नहीं होने चाहिए। सिंपल सी बात है कि कोई भी मोशन ऑलरेडी चल रही है ना, तो उस मोशन को कंटिन्यू रखने के लिए ये किया जाता है, ठीक है। रूल 267 सस्पेंशन ऑफ रूल्स, ठीक है। ये दो चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन की थी इस आर्टिकल में, बाकी हमारे लिए फ्रंट पेज पे कुछ भी काम का नहीं है। आगे चलते हैं, फिर हम पेज नंबर 4 पे आते हैं। तो हमारे पास में एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि अगर कोई यूनिवर्सिटी, कोई पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग अगर कोई भी वर्चुअल इवेंट रखना चाह रहे हैं, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के टाइम पे फिजिकल डिस्टेंसिंग तो हो ही गई है मैंडेटरी, तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने ये कहा है कि उनको गवर्नमेंट से अप्रूवल लेना पड़ेगा अगर कोई भी कॉन्फ्रेंस वो कंडक्ट करते हैं। मेनली वो फोकस कर रहे हैं यहाँ पर इंटरनल सिक्योरिटी से रिलेटेड कुछ भी मुद्दा हो, जैसे कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से रिलेटेड हो, जम्मू कश्मीर से रिलेटेड हो, लद्दाख से रिलेटेड हो, ये क्या है हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव मुद्दे हैं और हमारे इंटरनल मैटर्स हैं। तो अगर कोई भी यूनिवर्सिटी या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में इनसे रिलेटेड कोई भी वर्चुअल इवेंट हो रहा है तो उससे पहले गवर्नमेंट से अप्रूवल लेना पड़ेगा। ठीक है, देखेंगे इस आर्टिकल को, आप एक बार देख सकते हो। आगे देखते हैं, एक्सप्लेन पेज पे आप देखोगे तो एक भी आर्टिकल इतना काम का है नहीं। बस केरला में ये जो infrastructure investment fund board establish किया गया है तो इसमें क्या कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस है। बाकी तो देखो ये केरला से रिलेटेड है, केरला की गवर्नमेंट ने कितना फंड राइज करने के लिए किस हिसाब से फंड राइज करेंगे वो हमारे काम का है नहीं। अगर आप केरला की एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप पढ़ सकते हो, बाकी इतना काम का है नहीं। हम यहाँ पर देखेंगे कि जो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है उन्होंने क्यों रेड फ्लैग राइज किया है, क्यों इसको इम्प्लीमेंट होने से रोका है, क्या कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न है, ये वाला पोर्शन हमारे काम का है, देखेंगे। आगे चलते हैं। फिर आ गए हम वर्ल्ड पेज पे, जहां पर ये कहा जा रहा है कि फॉरेन ट्रूप्स जो कि अफगानिस्तान से निकलने वाले थे डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पे, जो एग्रीमेंट हुआ था तालिबान और यूएसए के बीच में, जिसमें अफगानिस्तान की इलेक्टेड गवर्नमेंट को कोई पार्टिसिपेशन नहीं मिला था, अभी ये चीज़ निकल के आई है कि जैसे ही एडमिनिस्ट्रेशन चेंज हुआ है यूएसए में, तो अब नेटो के जो फॉरेन ट्रूप्स वहाँ पर हैं अफगानिस्तान में, वो अभी भी अफगानिस्तान में रहेंगे। मई की डेडलाइन चाहे कितनी ही क्रॉस हो जाए, क्योंकि जो एग्रीमेंट हुआ था ना यूएसए और तालिबान के बीच में, उसमें मई डेडलाइन फिक्स की गई थी कि जितने भी ट्रूप्स हैं उन सबको लगभग लगभग निकाल लिया जाएगा अफगानिस्तान की सॉइल से। बट अभी क्या फाइनलाइज हो गया फिर से कि ट्रूप्स मई के बाद में भी वहाँ पर रहेंगे। देखेंगे इस आर्टिकल को, आगे देखते हैं। अब आ गए हम इकोनॉमी पेज पे। इकोनॉमी पेज पे हम देखें तो जीएसटी कलेक्शन लगातार चौथे महीने एक लाख करोड़ से ज़्यादा है और जनवरी का जो कलेक्शन है ना वो एक लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ सैंतालीस करोड़ रुपए हुआ है, जो कि जब से जीएसटी रोल आउट हुआ है जुलाई 2017 से, तब से अब तक बहुत ज़्यादा है। ठीक है, हाईएस्ट है ये। तो देखेंगे क्या है आउटकम, किस तरीके से ये राइज देखने को मिल रहा है और क्या सिग्निफिकेंस है इसकी। इसके अलावा अगर इकोनॉमी पेज पे हम चले तो हमारे लिए छोटी सी एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर है कि यूके जो है अब मेंबरशिप के लिए अप्लाई करने वाला है ट्रांस पैसिफिक ट्रेड ब्लॉक के लिए। तो जो comprehensive and progressive trans Pacific partnership, ठीक है, ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप के बाद में जैसे यूएसए विड्रॉ करता है, यूएसए जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट बनते हैं तो विड्रॉ कर लेता है, फिर उसके बाद में ये टीपीपी के किस में कन्वर्ट हो जाता है, सीपीटीपीपी में। तो यूके जो है वो अब ब्रेग्जिट कर चुका है, मतलब वहाँ से निकल चुका है यूरोपियन यूनियन से, तो अब अप्लाई करना चाह रहा है इस ट्रेड ब्लॉक में। देखेंगे, वैसे आपको बता दूं इस ग्रुप का इंडिया मेंबर नहीं है, हमें ध्यान रखना है। ओके, देख लेंगे एक बार आर्टिकल में, बाकी मेन चीज़ थी वो मैंने अभी अभी समरी कर दी है। इसके अलावा यहाँ पर एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है कि इंडिया जो है जर्मनी के बाद में second most resilient economy consider की जा रही है अभी जो इकोनॉमिक रिकवरी रजिस्टर कर रहे हैं इंटरनेशनली जितनी भी कंट्रीज़ हैं उनमें। ठीक है, तो ये एक चीज़ हमें कहीं ना कहीं देखने को मिलेगी। और तो बाकी कुछ है नहीं इंपॉर्टेंट। आप ये देख सकते हो कि किस तरीके से फ्यूल प्राइस जो है बोलो वो स्लो डाउन का कारण नहीं बनेगी, ग्रोथ में जो भी है अब रजिस्टर हो रही है, ये बात कह रहे हैं एसोचैम के प्रेसिडेंट। ये एक इंटरव्यू है, कुछ काम का लगा नहीं है, आप देखना चाहो तो देख सकते हो। अब देख लेते हैं जो भी आर्टिकल है हमारे पास में उनको थोड़ा डिटेल में। तो हमारे सामने फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो ये कि यूनिवर्सिटीज़ या फिर पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग कोई भी वर्चुअल इवेंट को ऑर्गेनाइज कराना चाह रहे हैं तो गवर्नमेंट से अप्रूवल लेने की ज़रूरत है। ये बात कही है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने, अफेयर्स ने, सॉरी, ठीक है। तो ये क्लियर्स है, क्लियरेंस है, ये मैंडेटरी बना दिया है। अगर कोई भी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस को हेल्ड करना चाहते हैं या कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम देना चाह रहे हैं या कोई सेमिनार ऑनलाइन ऑर्गेनाइज कराना चाह रहे हैं, तो इसकी मेन वजह क्या है कि इंडिया के जो सिक्योरिटी रिलेटेड इंटरनल इश्यूज़ हैं उन पर कोई बातचीत ना होनी चाहिए, क्योंकि वो इंटरनल मुद्दे ही हैं, जैसे कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से रिलेटेड, जम्मू कश्मीर से रिलेटेड, लद्दाख से रिलेटेड, या कोई भी ऐसा कोई मुद्दा जो कि इंटरनल मैटर है हमारे लिए। ठीक है, तो ये एक अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट, इसके लिए एक अप्रूवल प्रोसीजर भी डाल दिया है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने कि कोई भी, यही बात आ गई, कोई भी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस रखना चाहे, सेमिनार रखना चाहे, और डिपार्टमेंट मेनली कौन रखे जा रहे हैं, वो डिपार्टमेंट्स जिनका या फिर जो अंडरटेकिंग जहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से फंडिंग जाती है, चाहे वो पीएसयू, चाहे पब्लिक फंडिंग यूनिवर्सिटी हो या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो जिस पर कंट्रोल जो है वो गवर्नमेंट का हो। तो ये एक अपने आप में इंपॉर्टेंट चीज़ है। वैसे तो हमने आपको आइडिया होगा कि कोविड नाइन्टीन के टाइम पे जब मीटिंग्स वर्चुअल प्लेटफॉर्म्स में चली गई थी तो तब जा कर के बहुत सारे प्लेटफॉर्म जैसे कि मान लो कुछ कंट्रीज़ लाइक चाइना, पाकिस्तान, ये हॉस्टाइल हैं हमारे लिए, तो इन कंट्रीज़ से हमें थोड़ा सा बच के रहना, थोड़ा अलर्ट रह करके चलने की ज़रूरत है। तो जूम जैसी जो एप्लीकेशंस थी ना, उनको भी मना कर दिया था, बोले इनको आप यूज़ मत करो अगर आप कॉन्फ्रेंस करते हो तो। हाँ, वो बात ठीक है कि नोटिफिकेशन में जो कुछ भी डिक्लेयर किया हुआ है तो वो ये कह रखा है कि भाई अनसेफ एप्लीकेशन से बचो, बट वही बात है। दूसरा, अगर सेंट्रल यूनिवर्सिटी या कोई भी एजुकेशनल प्लेटफॉर्म अगर कुछ इस तरीके का कोई सेमिनार ऑर्गेनाइज कराना चाह रहा है तो उनको मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से अप्रूवल लेने की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो यही मेन बात थी। आगे चलते हैं।
अब हम आ गए हैं केरला के जो इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट फंड बोर्ड को लेकर के जो पूरा इशू चल रहा है उसको जानने के लिए। देखो, गवर्नमेंट ने ये फंडिंग तो इसलिए बनाई गई है कि कैसे भी करके इंफ्रास्ट्रक्चर बूस्ट लिया जा सके और वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की जा सके, वो सारी चीज़ें। बट जब constitutional body comptroller and auditor general, उन्होंने जब इसको स्क्रूटिनाइज किया, उसकी ऑडिटिंग की, तो उन्होंने कुछ क्वेश्चंस रेज किए हैं और वो क्वेश्चन रेज करने की वजह क्या है वो हमें जानने के लिए हमारा, हमारे लिए ज़रूरत है। देखो, कैग ने रिपोर्ट जब अपनी सबमिट की केरला फाइनेंस पे 2018-19 की, तो असेंबली में उन्होंने जो रिपोर्ट रखी उसमें ये कहा कि आप बोरोइंग जो करोगे, ये जो Kerala infrastructure investment fund board है, ये बोरोइंग जो है वो ऑफ बजट है, मतलब इसके बारे में आपने बजट में कोई प्रोविज़न नहीं किया है, फिर भी आप उधार लेकर के ये बजट बना रहे हो, तो ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। और इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल ठहराने के लिए क्या बोला, बोला article 293 oblique clause 1 of Indian constitution, ये क्या कहता है, ये एक गाइडिंग प्रिंसिपल का काम करता है कि एक स्टेट जो है वो बिल्कुल फ्री है कि वो मनी बोरो कर सकता है इंडियन टेरिटरी की, मतलब इंडियन बॉर्डर्स के अंदर अंदर। किस बेसिस पे, कि स्टेट के कंसोलिडेटेड फंड में जितना पैसा है उसके सिक्योरिटी के बेसिस पे, कि हाँ जी स्टेट की कितनी फंडिंग है। जैसे आपको लोन देते हैं ना कोई, जैसे लोन लेने के लिए हम अप्लाई करते हैं तो पहले ये देखते हैं कि हाँ सिविल कितना है, कितनी सैलरी आ रही है, मतलब ईएमआई टाइम पे चुकाने की कितनी कैपेसिटी है, उसके हिसाब से लोन मिलता है। वही चीज़ यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट का भी होता है कि स्टेट की कंसोलिडेटेड फंड में कितना पैसा है, कितना ट्रांजैक्शन है, जिससे कि ये उधार लेने वाली मनी को टाइम पे चुकाने पाने में कैपेबल है कि नहीं, तो ये चीज़ देखी जाती है। बट आप देखोगे ये जो बोरोइंग्स हैं इन पे आर्टिकल 293 के क्लॉज 3 में बैरियर्स भी लगाते हैं, रेगुलेट भी करता है, यहाँ पे अप्रूवल भी देता है तो रेगुलेट भी करता है, ठीक है। तो ऑडिटर ने ये कहा कि बोला आप जो बोरोइंग कर रहे हो वो ऑफ बजट है, आपको बजट में ये चीज़ मेंशन करने की ज़रूरत है। एक तो ये मुद्दा बड़ा इंपॉर्टेंट निकल के आ रहा है। दूसरा, जो ये Kerala infrastructure investment fund board है, इस पर कोई सोर्स तो है नहीं इनकम का, बस जो व्हीकल्स, मोटर व्हीकल्स हैं उन पे टैक्स लगाना या फिर जो भी पेट्रोलियम प्रोडक्ट है उन पे सेस लगा करके ये पूरा का पूरा फंडिंग लेकर के आने की बात की जा रही है। तो यही एक मेन चीज़ थी कि आर्टिकल 293 किससे एसोसिएटेड है, स्टेट्स की बोरोइंग के लिए कॉन्स्टिट्यूशनली ये अलाउ किया हुआ है, स्टेट्स फ्री हैं but within the territory of India, बाहर से नहीं ले सकते हैं। बाहर से अगर किसी स्टेट गवर्नमेंट को बोरो करना है तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट से पहले अप्रूवल लेगी, फिर उसके बाद में बाहर जा सकती है, ठीक है। तो ये थी मेन चीज़। बाकी एक बार इस पर आप रीडिंग जरूर मार देना, आपके सामने स्क्रीन पे है, मेन जो बात है वो हमने देख ली है, ठीक है। और फिर देख लेते हैं केरला गवर्नमेंट क्या बोल रही है। तो केरला गवर्नमेंट का तो यही कहना है, देखो जी हम अगर कहीं से ले रहे हैं कुछ उधार तो वो हमारी लाइबिलिटी है, बट हम लोग अगर जो कुछ भी ले रहे हैं वो विद इन एम्बिट है, मतलब ये लाइबिलिटी जो है वो पेट्रोलियम सेस और व्हीकल टैक्सेस के बेसिस पे चल रहे हैं, जो कि हर साल हमें इकट्ठा कलेक्ट करनी होती है और वो हमारे पास में आता है, तो हमें इसके लिए अलग से कोई प्रोविज़न करने की ज़रूरत ही नहीं थी, इसलिए बोला हमने ये फंड बना दिया। ठीक है, बाकी ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न हमने ऑलरेडी देख ही लिया है कि बजट में इस चीज़ को शो करो आप। ओके, चलते हैं आगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि फॉरेन ट्रूप्स जो है वो अफगानिस्तान की सॉइल पे मई के बाद में भी रुके रहेंगे। देखो इंटरनेशनल ट्रूप्स की अगर बात की जाए तो वो मेनली नेटो के ही हैं, ठीक है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। तो तालिबान के साथ में देखो एग्रीमेंट तो कर लिया था यूएसए ने कि हाँ फुल विड्रॉवल कर लिया जाएगा, बट जैसे ही नया एडमिनिस्ट्रेशन शुरू हुआ है यूएसए का तो उन्होंने फिर से अपनी पॉलिसीज़ को चेंज किया है। इसकी वजह से अब क्या हो गया कि जो जल्दबाजी में विड्रॉल करने वाला था यूएसए या फिर नेटो के जो सोल्जर्स हैं वो अब जल्दबाजी नहीं करेंगे। देखो ये चीज़ जो है ना इंडिया के फेवर की है, ध्यान रखना आप, क्योंकि इंडिया को फिर कहीं ना कहीं अलर्ट पे आने की नौबत आ गई थी कि जल्दबाजी में अगर यूएसए के ट्रूप्स विड्रॉ कर लेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि फिर वही बात है, अफगानिस्तान में इंस्टेबिलिटी तो पाकिस्तान में इंस्टेबिलिटी, पाकिस्तान में इंस्टेबिलिटी और दोनों की जब तालिबान वहाँ पे रूल करने लग जाएगा अगर अफगानिस्तान में, तो वहाँ पर तो देखो पाकिस्तानी गवर्नमेंट की से हो जाती है, उसका लॉस फिर गवर्नमेंट को, इंडियन इंडिया को कहीं ना कहीं टेररिज्म के तौर पे बेयर करना पड़ता है। तो उस केस में ये तो चीज़ अच्छी हुई है, यहाँ पे यही कहा जाएगा। ठीक है, तो आप थोड़ा सा नेटो के बारे में गूगल करके ज़रूर देख लेना एक बार। ओके, चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल्स पे। अब हम आ गए हैं जीएसटी कलेक्शन पे। देखो एक लाख करोड़ के मार्क को लगातार चौथे महीने जीएसटी कलेक्शन ने क्रॉस किया है और ये ऑल टाइम हाई है जनवरी में। तो जीएसटी कलेक्शन कितना हुआ अब की बार, एक लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ सैंतालीस करोड़, जो कि हाईएस्ट लेवल है जुलाई 2017 जब इस इनडायरेक्ट टैक्स रिजीम को रोल आउट किया गया था। ये जो पिकअप है, देखा जा सकता है कि किस तरीके से इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ फिर से ट्रैक पे आ गई हैं, किस तरीके से जो टैक्स इवेडर्स है, जो टैक्स चोरी करने वाले थे उनको पकड़ा, किस तरीके से प्रॉपर डेटा एनालाइज किया गया और किस तरीके से टेक्नोलॉजिकल सिस्टम का प्रॉपर यूज़ किया गया, तब जाकर के ये सर्ज देखा गया है जीएसटी रेवेन्यू में। तो यहाँ पर जो मेन चीज़ है, आप देखोगे जो सेंट्रल जीएसटी में जो की जो अथॉरिटीज़ है ना, उन्होंने एक्शन लिए हैं और टैक्स इवेडर्स देखोगे लगभग 2700 केस रजिस्टर किए जा चुके हैं जो फर्जीवाड़े में जीएसटीएन नंबर ले लेते हैं और फिर उसके बाद में उन्होंने कोई टैक्स दिया नहीं। इसका एक पूरा केस भी था कि किस तरीके से फेक कंपनी स्टैब्लिश करके और फिर उनके बीच में जो इनपुट टैक्स क्रेडिट है उसका फ़ायदा उठा लिया जाता था। ठीक है, तो उसको कहीं ना कहीं एक तरीके से चौक कर दिया, ब्लॉक कर दिया। तो इसकी वजह से क्या हो गया, फेक बिलिंग रुक गई और कलेक्शन ऑटोमेटिकली बढ़ गया। देखो जीएसटी में तीन पिलर्स हैं मेनली, यहाँ पर आप देखो, एक तो सेंट्रल जीएसटी है, एक स्टेट जीएसटी होता है, एक आईजीएसटी होता है, इंटीग्रेटेड जीएसटी। तो इंटीग्रेटेड जीएसटी में जो है वो शेयर डिवाइड होते हैं गौर-, अ, स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में और सेंटर के बीच में, जबकि सेंट्रल जो है स्टेट जीएसटी वो तो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में रहता है, तो स्टेट जीएसटी है वो स्टेट गवर्नमेंट्स का हुआ करता है। ठीक है, तो मेन चीज़ यही थी जो हमने यहाँ पे देख ली है। बाकी और मुझे कुछ इंपॉर्टेंट लगा नहीं यहाँ पे। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल है यूके जो है वो अब मेंबरशिप के लिए अप्लाई करने वाला है ट्रांस पैसिफिक ट्रेड ब्लॉक के, ब्लॉक के लिए। ठीक है, ग्यारह कंट्रीज़ का ये ग्रुप है ट्रांस पैसिफिक ट्रेड ब्लॉक, और इसमें यूके जो है वो ये दिमाग लगा रहा है कि अगर इस ट्रेड ब्लॉक में हमारी एंट्री हो जाती है तो उसके बाद में मतलब, अ, जो यूके के साथ में इन ग्यारह कंट्रीज़ का जो ट्रेड है वो इंक्रीज़ होगा, जिसमें टैरिफ भी कंट्रोल होगा, free flow of the goods and services ensure हो पाएगा। ठीक है, ब्रिटेन ने अपनी तरफ से ये चीज़ क्लियर कर दी है कि comprehensive and progressive agreement for trans Pacific इसको ज्वाइन कर लेगा। इसमें क्या होगा, जो टैरिफ है ना वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाता है जब ट्रेड की बात आती है इस ग्रुप को ज्वाइन करने के बाद। और वो कंट्रीज़ कैसे हैं जो ऑलरेडी हैं, जैसे Australia, Brunei, Canada, Chile, Japan, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore and Vietnam, ये ग्यारह कंट्रीज़ हो गए। अब यहाँ पर यूके भी ज्वाइन करने की बात कर रहा है, तो ये आप ध्यान रखना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, समझ गए। तो इस तरीके से हमारे इस डिस्कशन में, इस वीडियो में यही कंटेंट इंपॉर्टेंट था। Thank you very much for watching this video.